स्वागत है आपका हमारे चैनल Trending Sumo में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Coronavirus के बारे में। हम बात करेंगे कि क्या है Coronavirus और क्या है इसके लक्षण। चीन में Coronavirus के कहर से मरने वालों की संख्या 260 को पार कर गई है। अब तक 22 देशों में इसके संक्रमण से करीब 11,800 मामले सामने आए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन पहले ही इसे इमरजेंसी घोषित कर चुका है। भारत में भी अब तक इसके 2 मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य अधिकारियों के लिए इसे फैलने से रोकना एक बड़ी चुनौती बन गई है। हालांकि चीन इसे रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। दुनिया भर में Coronavirus के केस लगातार सामने आने के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने Coronavirus को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है। चीन से बाहर 22 देशों में Coronavirus के कई मामलों की पुष्टि हुई है। इन देशों में थाईलैंड, जापान, सिंगापुर, दक्षिण Korea, Australia, Malaysia, America, France, Germany और संयुक्त अरब अमीरात शामिल है। Coronavirus का संबंध वायरस के ऐसे परिवार से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्याएं हो सकती है। इस वायरस को पहले कभी नहीं देखा गया है। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर में चीन के वुहान में शुरू हुआ था। WHO के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। अब तक इस वायरस को फैलने से रोकने वाला कोई टीका नहीं बना है। इसके संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्या उत्पन्न होती है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। यह वायरस दिसंबर में सबसे पहले चीन में पकड़ में आया था। इसके दूसरे देशों में पहुंच जाने की आशंका जताई जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने Coronavirus से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके मुताबिक हाथों को साबुन से धोना चाहिए, अल्कोहल आधारित हैंड रब का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह रुमाल या टिश्यू पेपर से ढककर रखें। जिन व्यक्ति में कोल्ड और फ्लू के लक्षण हो उनसे दूरी बनाकर रखें। अंडे और मांस के सेवन से बचें। जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें। चीन में इस वायरस के चलते पर्यटकों की संख्या घट सकती है। इसका सीधा असर चीन की अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा। पहले ही चीन की अर्थव्यवस्था सुस्ती के दौर में है। कई देशों ने अपने नागरिकों से कोरोना प्रभावित वुहान नहीं जाने के लिए कहा है। कई देशों ने वुहान से आने वाले लोगों पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। रूस ने चीन के साथ अपने पूर्वी बॉर्डर को भी बंद कर दिया है। लगभग 18 साल पहले सार्स वायरस से भी ऐसा ही खतरा बना था। 2002 से 3 में सार्स की वजह से पूरी दुनिया में 700 से ज्यादा लोगों की मौत हुई थी। पूरी दुनिया में हजारों लोग इससे संक्रमित हुए थे। इसका असर आर्थिक गतिविधियों पर भी पड़ा था। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में बताओ। और सुनो, ट्रेंडिंग खबरों के लिए यहाँ वहाँ मत घूमो, सब्सक्राइब करो Trending Sumo.